हलो दोस्तो मोहिटूर एंटेस्ट चैनल में आप सभी का बहुत बहुत सागत दोस्तो प्लिस चैनल को सब्सक्राइब करें बैल आइकन को जरूर दमाएं दोस्तो लाइक कमेंट सेर जरूर करें वीडियो अगर अच्छी लगती हूँ दोस्तो दोस्तो आज हम गाउं पे चाय बनाएंगे और यह देखिए देशी दूद की चाय बनाएंगे आज तो आईए देखते हैं कैसे बनाना है और दोस्तो गर्मी तो बहुत तेज पढ़ ही गाउं में लेकिन यह है कि तीन वजे तीन साड़ तीन वजे के बाद मोसम काफी अच्छा हो जाता है और यह देखिए मैंने अद्रक कूचा है एक पत्थर के थुरू इस तरह हम कूच लेंगे अद्रक को अच्छे से चलिए अब हम चाय में डाल देते हैं आईए अब हम चाय के पत्ती डाल देते हैं चीनी भी हम डाल देते हैं क्या मेरे पास स्टेंड नहीं है भी मुवाइल को लगाने के लिए और इसलिए कि मैं हाथ से वो कर रहा हूं तो मैंने पहले ही चाय की पत्ती और सक्कर निकाल लिया था और गाओं में थोड़ा अधिक चाय में में बना रहा हूं इसलिए पतेले में मैं बना रहा था चाय तो यह देखी दोस्तों कितना च्छम बाहर कना जा रहा है लेकिन अभी गर्मी पढ़ रही इसलिए बहुत सारी चीजे मतलब सभी पूरा सुखा सुखा दिख रहा है पहाड लेकिन दोस्तों हरा है और मोसम भी लगभग ठीक ही नहीं ज्यादा अभी गर्मी भी नहीं पढ चाय को फिर से देखते हैं वाइल हो गई होगी तो यह मेरा कीचन है तो यह देखी दोस्तों अब हम जड़ा सई से चला देते हैं और अच्छे से वाइल करेंगे यह देखी बॉयल भी अच्छे से होने लगी है चाय बस थोड़ी देर हम पकने देंगे चाय को और उसके बाद हम चान लेंगे यह देखी दोस्तो चाय हमारी पक गई है अच्छे से अब हम इसे एक उसमें चान लिये हैं अब हम चलिए डिस्पोजल का यूज इसली कर रहा हूँ दोस्तो क्या है धेर सारे लोग हैं हम लोग तो इसली डिस्पोजल का यूज कर रहा हूँ आप सभी को पता होगा दोस्तों गर्मियों के मौसम में गाहों में कितनी कमी होती ही पानी की इस कारण से हम डिस्पोजल का यूज़ कर रहे हैं तो ये देखी एक एक डिस्पोजल में हमने चाय निकाल लिया है चलिए ये लाश्ट डिस्पोजल में भी हम चाय निकाल लेते हैं अब हमारी चाय रेडी है दोस्तों अब हम लोगों को चलिए पिलाते हैं और देखते हैं कैसी बनी है ये चाय और चैनल को आप सब्सक्राइब करें बेल आइकन को जरूर दवाएं दोस्तों लाइक कमेंट से जरूर करें हम नेश्ट वीडियो में